Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम रिव्यू करने वाले हैं न्यूरोकाइंड गोल्ड कैप्सूल के बारे में। जो हमारा Nurokind gold RF capsule होता है वो मैनकाइंड फार्मा द्वारा बनाया जाता है। जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो मैनकाइंड है, जो हमारा बहुत ही रिप्यूटेड कंपनी है। जो हम आ, इसकी जो कैटेगरी है वो एक न्यूट्रास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के रूप में आता है। ये एक Multivitamin और मल्टी मिनरल कैप्सूल के रूप में इसका हम उपयोग करते हैं। जो अब इसके एमआरपी के बारे में देख लेते हैं। तो जो इसका रेट है वो अभी करेंट मार्केट में अभी नाइन्टी सेवन रुपीज़ नाइन्टी पैसे के अराउंड में दस कैप्सूल का आपका स्ट्रिप मिल जाता है। तो आइए देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो जो इसमें इसका मेन कंपोजिशन होता है, जैसे इसमें आपका जिनसेंग पाया जाता है। जिनसेंग जो हमारा होता है वो एक बहुत ही पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है। जो ये हमारे ब्लड में, <clears throat> हमारे बॉडी में, ये हमारे बॉडी में फ्री रेडिकल से होने वाले सेल डैमेज को कंट्रोल करता है, रोकता है और ये हमारे मेंटल परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है और हमारे बॉडी के जो भी डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स है उनके परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। ठीक है, जो हमारा विटामिन बी थ्री इसमें पाया जाता है, जिसको नियासिनामाइड बोलते हैं, जो विटामिन बी थ्री पाया जाता है वो हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल को, जो हमारे ब्लड से कोलेस्ट्रॉल लेवल है उसको डिक्रीज करता है। ब्लड में अगर कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाए तो हमारे ब्लड वेसल्स और कैपिलरीज में ब्लॉक होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये हमारे ब्लड से कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है। और नेक्स्ट है आपका vitamin B six pyridoxine hydrochloride, जो हमारा नर्वस सिस्टम और इम्यून सिस्टम को स्वस्थ रखता है। नेक्स्ट है आपका vitamin B twelve. Vitamin B twelve जो होता है, विटामिन बी ट्वेल्व आपका कोबालामिन होता है। यह हमारे ब्रेन के परफॉर्मेंस को बढ़ा देता है। जो हमारे नर्व सेल्स होते हैं उनको नरिशमेंट प्रोवाइड करता है और ये आरबीसी प्रोडक्शन में हेल्प करता है। मिथाइल कोबालामिन का प्रयोग हम sciatica की बीमारी में भी करते हैं, जिसमें कि हमारे नसों में खिंचाव आ जाता है और नस ब्लॉकेज कंस्ट्रिक्ट हो जाता है, जिससे कि हमारे नसों में ब्लड का सर्कुलेशन बहुत ही कम होने लगता है, जो कि हमारे नसों में दर्द उत्पन्न हो जाता है। तो हम इसकी कमी को दूर करने के लिए मिथाइल कोबालामिन का भी उपयोग करते हैं। तो नेक्स्ट है आपका विटामिन डी थ्री। जो वो विटामिन डी थ्री होता है वो कोलेकैल्सीफेरॉल होता है, जो हमारे विटामिन डी थ्री हमारे भोजन से कैल्शियम और फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। नेक्स्ट है आपका विटामिन बी नाइन, इसको folic acid बोलते हैं। यह हमारे ब्लड बॉडी में आरबीसी के प्रोडक्शन को बढ़ाता है। और जो कैल्शियम हो गया, फास्फोरस हो गया, ये और मैग्नीज वगैरह हो गया, तो ये सब हमारे हड्डियों के फॉर्मेशन में, हड्डियों को मजबूती देने में और उनमें डेंसिटी प्रोवाइड करने में हेल्पफुल होते हैं।
तो ये हो गया इसके कंपोजिशन के बारे में। न्यूरोकाइंड गोल्ड का कैप्सूल का उपयोग किस लिए करते हैं? तो फ्रेंड, इसका जो उपयोग करते हैं हम, कभी-कभी क्या होता है कि हम प्रॉपर डाइट लेते हैं लेकिन फिर भी उस उसमें हमें कुछ विटामिन्स और minerals की कमी महसूस होने लगती है, जिसके कारण हमें हमारे शरीर में बहुत सारे चेंजेस आने लगते हैं। जो विटामिन्स और minerals की कमी से बहुत सारे हमारे बॉडी में रोग और प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, जिसमें हमें कभी-कभी भूख नहीं लगता है, ठीक है, भूख नहीं लगना, हमारे आ, काम करने में हमारा मन न लगना, हमारा कंसंट्रेशन को हम मेंटेन ना कर पाते हों, हमारे शरीर में हड्डियों में दर्द महसूस होता हो, हमारे जो भी ब्लड सर्कुलेशन है प्रॉपर ना होता हो, तो इन सब चीज़ों को क्योर करने के लिए हम न्यूरोकाइंड गोल्ड कैप्सूल का उपयोग कर सकते हैं। जो इसके उपयोग करने का तरीका होता है वो आपका एक कैप्सूल भोजन करने के बाद रात को सोते टाइम लिया जाता है। इस कैप्सूल के उपयोग से हमें जो भी फ़ायदे होते हैं, जैसे कि हमें एनीमिया की कमी हो उसमें हम लेते हैं, फोलेट की कमी हो उसमें लिया जाता है, शरीर में थकान हो, दो से बोन डिसऑर्डर्स हो, एनर्जी की कमी हो, तो इन सब चीज़ों में हम इसका उपयोग कर सकते हैं। जिस इसका जो भी रिज़ल्ट है वो बहुत ही असरदार होता है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं। जो इसके मेन साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे कि आपका एलर्जी है, इसके इंग्रेडिएंट से एलर्जी हो, पेट ख़राब होना, पेट में गैस बनना और उल्टी जैसा शिकायत हो, तो ये सब चीज़ें हो सकते हैं। अगर ऐसा हो तो चूँकि ये परमानेंट साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, कुछ दिन कुछ देर बाद ये अपने आप आ, सही हो जाते हैं। तो अगर ऐसा हो तो आपका ये कैप्सूल का यूज़ करना वहीं पर रोक देना चाहिए या फिर अपने डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये था आपका आज का Nurokind gold RF capsule के बारे में। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो, यूज़फुल लगा हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर कोई सुझाव हो तो प्लीज़ हमें हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। धन्यवाद, नमस्कार।